RK Singh आखिर चुनाव क्यों हार गए, बड़ी वजह सामने आ गई है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है, मैं हूं अनुराग। RK Singh, जिनके बारे में कहा जा रहा था कि बिहार में कोई जीते ना जीते, RK Singh जरूर जीतेंगे arrah से, लेकिन RK Singh चुनाव हार गए। माले के सुदामा प्रसाद ने उन्हें चुनाव हरा दिया और RK Singh, जिनका परफॉर्मेंस जबरदस्त था केंद्रीय मंत्री के तौर पर, मोदी कैबिनेट के मंत्री के तौर पर उनका परफॉर्मेंस जबरदस्त था और ऊर्जा मंत्री के तौर पर उन्होंने जो काम किया था उस वजह से पीएम मोदी के वो गुड बुक में थे और कैबिनेट के सबसे अगर कहा जाए काम करने वाले मंत्रियों में शुमार थे। और arrah के लिए यानी अपने संसदीय क्षेत्र के लिए भी RK Singh ने बहुत कुछ किया जो जमीन पर नजर भी आता है। और जिस तरह से RK Singh को अपने काम का भरोसा था, पीएम मोदी के नाम का भरोसा था, लेकिन arrah में उन्हें जीत नहीं मिल सका, यानी काम और नाम का इनाम नहीं मिला उन्हें। तो सवाल खड़े शुरू होने शुरू हो गए कि आखिर हार की वजह क्या है। तो हार की पहली वजह जो निकलकर सामने आई, जिस पर तमाम तरह की चर्चाएं हो रही हैं, समीक्षा हो रही है, बीजेपी के जो आला कमान हैं, बिहार के जो बड़े नेता हैं, उन्होंने पिछले दिनों समीक्षा की थी तो हार की वजह निकलकर सामने आई कि औरंगाबाद सीट पर जिस तरह से हार हुई बीजेपी की, सुशील कुमार सिंह की, कुशवाहा वोटर एकजुट नहीं कर हो सके और काराकाट सबसे बड़ा फैक्टर रहा, काराकाट में पवन सिंह का उतरना और पवन सिंह के उतरने से इर्द गिर्द की तमाम सीटों के समीकरण बिगड़ गए। पवन सिंह राजपूत वोटर को काट कर ले गए, अपने साथ लेकर चले गए। और उधर उपेंद्र कुशवाहा के अगर कहा जाए कि जिस तरह से नाराजगी दिखी कि औरंगाबाद में कुशवाहा वोटरों ने बीजेपी को वोट नहीं दिया, तो ऐसी स्थिति में इसका इफेक्ट पड़ा काराकाट से लेकर arrah तक में, यानी कुशवाहा वोटर भी बिदक गए बीजेपी से और राजपूत वोटरों को काट कर ले गए पवन सिंह। तो ऐसी स्थिति में हार गए RK Singh arrah से। <clears throat> तो ये बातें निकलकर सामने आई थी कुछ समीक्षा के दौरान, हालांकि उसके अंदर बहुत कुछ हुआ, ये बातें भी सामने आई। लेकिन अब असली वजह क्या है, असली वजह हम आपको बताने जा रहे हैं जो निकलकर सामने आया है। समीक्षा हुई है, हार की लगातार समीक्षा कर रही है बीजेपी और इसी समीक्षा से जो कुछ निकलकर सामने आया है वो चौंकाने वाला है। जी हाँ, चौंकाने वाली वजह है। भले ही ऊपरी तौर पर कहा जा रहा है जातीय समीकरणों के फेर में फंसकर बीजेपी के जो दिग्गज कैंडिडेट हैं, कद्दावर नेता हैं rk singh, वो चुनाव हार गए। लेकिन वजह और भी है और महत्वपूर्ण है, काफी महत्वपूर्ण है। अब बात करें बीजेपी की, बूथ लेवल तक मैनेजमेंट के लिए बीजेपी को जाना जाता है। जी हाँ, जिस तरह से पीएम मोदी लगातार बूथ लेवल के जो कार्यकर्ताओं को लगातार उत्साहित करते हैं और कहें कि एक भी बूथ छूटना नहीं चाहिए, यानी बूथ लेवल का जो मैनेजमेंट होता है बीजेपी का काफी मजबूत होता है। दावा ये होता है कि जंबो जेट कमेटी बनाई जाती है बूथ लेवल पर जो मैनेजमेंट होता है, और बूथ लेवल पर जो मैनेजमेंट के जरिए लोगों को, वोटरों को <laughs> बूथ तक पहुंचाया जाता है, उसमें बीजेपी माहिर मानी जाती है। लेकिन सबसे बड़ा फेलियर यहीं पर देखने को मिला। बूथ लेवल मैनेजमेंट जो है बीजेपी का फेलियर नजर आया और बड़ा सवाल अब खड़ा हो रहा है कि आखिर बीजेपी जिसके लिए जानी जाती है, बूथ तक अपने वोटरों को लेकर आती है, लेकिन उसमें इस तरह की चूक कहां हो गई। चूक अब आपको बताएंगे कि कहां हुई, आंकड़ों के जरिए आपको बताने की कोशिश करते हैं कि हालात ये रहे कि कई ऐसे मतदान केंद्र थे जहां केंद्रीय मंत्री को, जो पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं rk singh, उस वक्त केंद्रीय मंत्री थे जब चुनाव मैदान में गए, उन्हें एक भी वोट नहीं मिला। और कई ऐसे बूथ रहे जहां 10 से कम वोट उन्होंने पाया। यानी काफी चिंता का विषय है बीजेपी के लिए, मंथन का विषय है कि booth management, booth level management जो है वो क्यों फेलियर हो गया, कहां फेलियर हो गया, किस वजह से फेलियर हो गया, इन तमाम बातों को सोचना होगा। तो आपको थोड़ा विस्तार से बताते हैं कि क्या कुछ हुआ। जो कमेटी बनाई गई थी चुनाव के एक साल पहले, हर मतदान केंद्र पर 15 से 25, लगभग 15 से लेकर 25 कार्यकर्ताओं की बूथ कमेटी बनाई गई थी, जबकि लोकसभा क्षेत्र के 7 विधानसभा क्षेत्रों में कई, कई ऐसे बूथ रहे, यानी arrah लोकसभा क्षेत्र की अगर हम बात करें, जहां पर भाजपा को 10 वोट जुटाने में भी पसीने छूट गए, 10 वोट भी नहीं मिले। और जगदीशपुर के एक मतदान केंद्र पर तो बीजेपी को एक भी वोट नहीं मिला। तो ये जो आंकड़े हैं वो पोल खोल रहे हैं कि आखिर बीजेपी का बूथ लेवल मैनेजमेंट कहां गया। बूथ लेवल पर 15 से 20 कार्यकर्ताओं की जो फौज खड़ी की गई, आखिर उसने क्या किया कि 10 लोगों को भी अपने बूथ पर नहीं ला सकी, वोट नहीं दिलवा सकी। हम आपको बताएं कि arrah में हार की समीक्षा हो रही है और कई बूथों पर जो जिस तरह से ये जो दुर्गति हुई और ये जो हाल हुआ उसके बारे में समीक्षा की जा रही है। चुनाव आयोग से मिले डाटा पर अगर गौर करें तो सभी विधानसभा में मिलाकर 18 मतदान केंद्र ऐसे पाए गए जहां पूर्व केंद्रीय मंत्री rk singh को दहाई के अंक में भी वोट नहीं मिले। यानी नौ से दस पर भी वो नहीं जा सके, दहाई का अंक दोहरे अंक में भी वो प्रवेश नहीं कर सके और ऐसे 18 मतदान केंद्र पाए गए। अगर आंकड़ों के लिहाज से देखा गया, तमाम चीजों को खंगाला गया तो पता चला कि हार की वजह क्या है। तमाम बातें कही जा रही हैं कि जातीय आंकड़ों में जो पिछड़ गई, जातीय समीकरण में पिछड़ गई बीजेपी, लेकिन बूथ लेवल मैनेजमेंट बड़ी कमजोरी रही बीजेपी की, जो आरा में साफ तौर पर दिख रहा है। हम आपको बताएं कि rk singh के <clears throat> अगर क्षेत्र की बात करें, rk singh को जो वोट मिले, जिसके आधार पर जो तमाम आंकड़े निकलकर सामने आए हैं और चुनाव आयोग के द्वारा जो आंकड़े जारी किए गए उन डाटा के आधार पर अगर देखें तो rk singh को जगदीशपुर विधानसभा में पांच मतदान केंद्रों पर जीरो से दस वोट मिले। जी हाँ, जीरो से दस वोट के अंदर जो है वो सिमट कर रह गई। जगदीशपुर विधानसभा में, जगदीशपुर विधानसभा में पांच मतदान केंद्रों पर ऐसा हुआ। अब आप समझ सकते हैं कि बूथ लेवल मैनेजमेंट के बावजूद जो बीजेपी का मजबूत माना जाता है वो मैनेजमेंट, उसके बावजूद ये हाल हुए। और आपको बताएं जो आंकड़े निकलकर सामने आए, पिछले चुनाव में यहां से भाजपा को बड़ी बढ़त मिली थी और यहां पर इस बार पांच बूथों पर यह हाल रहा। जगदीशपुर की हमने बात की, जगदीशपुर विधानसभा के मतदान केंद्र संख्या छियालीस पर एक वोट भी नहीं मिला। जी हां, उसके अलावा अड़तालीस पर सात वोट, अट्ठासी पर नौ, एक सौ पांच पर आठ और दो सौ इक्यावन पर महज एक वोट मिला। अब आप समझ सकते हैं कि बूथ लेवल मैनेजमेंट किस हद तक कमजोर रहा। सवाल खड़े होंगे, जब समीक्षा हो रही है तो तमाम बातों को देखा जाएगा कि आखिर बूथ लेवल मैनेजमेंट में बीजेपी कहां पिछड़ गई, क्यों ऐसे हालात रहे। और इसके बाद आपको बताएं, शाहपुर विधानसभा की बात कर ले, अगर जो आंकड़े सामने आए हैं, और शाहपुर विधानसभा में मतदान केंद्र संख्या तीन पर तीन वोट मिले, एक सौ अट्ठासी पर पांच वोट, दो सौ सैंतालीस पर छह और दो सौ सतासी पर तीन वोट मिले। हालात इस कदर रहे कि बूथ लेवल पर कहीं जीरो, कहीं एक, कहीं दो, तीन और दस के दहाई यानी दस के आंकड़ों पर भी पहुंचने में अठारह बूथों पर बीजेपी के पसीने छूट गए। तो ये सब कुछ निकल कर आया। संदेश की बात कर ले, संदेश में जो है इक्यावन, बूथ संख्या इक्यावन पर संदेश विधानसभा में बूथ संख्या इक्यावन पर चार वोट, आरा में बूथ संख्या दो पर चार वोट, अगियाव में बूथ संख्या एक सौ चौदह पर नौ वोट, बड़हरा विधानसभा में बूथ संख्या पांच पर आठ वोट, सात पर सात वोट, पैंतीस पर नौ और बूथ संख्या दो सौ पचहत्तर पर पांच वोट मिले। तो आप समझ सकते हैं कि बूथ लेवल मैनेजमेंट में काफी गड़बड़ियां हुई, बूथ लेवल मैनेजमेंट में काफी कुछ चूक हुई है। हालत ये रहे कि अठारह बूथों पर बीजेपी को दस के अंदर वोट मिले, जो चिंता का विषय है। और अब बताएं तो आपको इस पर जो एक और आंकड़ा निकलकर सामने आया कि कई बूथों पर निर्दलीय प्रत्याशी को RK Singh और भाकपा माले सुदामा प्रसाद से अधिक मत मिले। कई सारे ऐसे बूथ भी रहे। तो समझा जा सकता है जो अंदर में, जो अंदर खाने से बातें निकलकर सामने आ रही हैं, भले ही जातीय समीकरणों की दुहाई दी जा रही है, भले ही कहा जा रहा है कि लालू यादव ने जो कुशवाहा समाज को जिस तरह से तरजीह दी और कुशवाहा बिरादरी को लेकर जो वोट का, जो चुनाव का मैदान सजाया, उसमें बीजेपी मात खा गई और कुशवाहा वोटरों की वजह से ही RK Singh हारे, जो बड़ी वजह बताई जा रही है। लेकिन आरा में बीजेपी बूथ मैनेजमेंट में भी पूरी तरह से फेलियर नजर आई। 18 बूथों पर यह हालत रहे कि जीरो से लेकर 10 वोटों के अंदर सिमट गई, यानी 10 वोट भी नहीं मिले, दहाई के आंकड़े में भी बीजेपी नहीं पहुंच सकी। तो समीक्षा चल रही है और समीक्षा तमाम लेवल पे हो रहे हैं, चाहे आरा लोकसभा क्षेत्र की बात हो या फिर बीजेपी के जो प्रदेश नेतृत्व है उसने भी समीक्षा की थी पिछले दिनों। उसके अलावा केंद्रीय नेतृत्व भी जो है समीक्षा कर रहा है, क्योंकि पूरे देश में अगर कहा जाए जिस तरह से बीजेपी सिकुड़ गई है तो वैसी स्थिति में समीक्षाओं का दौर चल रहा है। और आरा के, आरा की समीक्षा से, आरा के मंथन से जो निकलकर सामने आया है वो बीजेपी के सामने बड़ा सवाल है। और बीजेपी जिस बूथ लेवल मैनेजमेंट के लिए जानी जाती है उस बूथ लेवल मैनेजमेंट में पूरी तरह फेल्योर नजर आई है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।